इस दुनिया में हज़ारों ऐसी जगह हैं जहां जाना मना है। हमारे इस ब्रह्मांड में ऐसे ऐसे रहस्य छुपे हुए हैं जिससे आज भी लोग अनजान हैं। इस तरह की अनदेखी अनसुनी बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही एक जगह है Dhanushkodi. Dhanushkodi भारत के तमिलनाडु पूर्वी तट पर रामेश्वरम द्वीप के किनारे पर स्थित है। इसे भारत का अंतिम छोर भी कहा जाता है। इस जगह से आपको श्रीलंका दिखाई देता है। Dhanushkodi भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। इसकी लंबाई 50 गज है। इस जगह पर दिन के वक्त लोग घूमने आते हैं, लेकिन रात होने से पहले सभी लोगों को वापस भेज दिया जाता है, क्योंकि यहाँ रात में घूमना बिल्कुल मना है। लोग शाम होने से पहले ही रामेश्वरम लौट आते हैं। Dhanushkodi से रामेश्वरम का रास्ता 15 किलोमीटर लंबा है और बेहद सुनसान है। यहाँ किसी को भी डर लग सकता है, क्योंकि इस इलाके को बेहद रहस्यमय माना जाता है। कई लोग तो इस जगह को भूतिया भी मानते हैं। 1964 में आए खतरनाक चक्रवात से पहले Dhanushkodi भारत का एक बेहतरीन पर्यटन स्थल था। उस दौरान Dhanushkodi में रेलवे स्टेशन, अस्पताल, चर्च, होटल और पोस्ट ऑफिस बना हुआ था, लेकिन साल 1964 में आए चक्रवात ने सब कुछ ख़त्म कर दिया। कहा जाता है इस दौरान 100 से भी अधिक यात्रियों वाली एक रेलगाड़ी समुद्र में डूब गई थी। तब से ये जगह सुनसान हो गई। इसी जगह पे भगवान श्री राम ने हनुमान को एक पुल का निर्माण करने का आदेश दिया था, जिस पर से होकर वानर सेना लंका में प्रवेश कर सके। Dhanushkodi में भगवान राम से जुड़े कई मंदिर आज भी हैं। ऐसा कहा जाता है कि विभीषण के निवेदन करने पर भगवान राम ने अपने धनुष से एक सिरे से सेतु को तोड़ दिया था। इसी कारण इसका नाम धनुषकोटि पड़ गया। तमिल में कोटि का मतलब सिरा होता है, इसीलिए इसे Dhanushkodi नाम दिया गया है। अगर आपके पास इस तरह की इन्फॉर्मेशन हो तो हमें कमेंट करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। धन्यवाद।